आइए देखते हैं ये नया मटर का नाश्ता कैसे तैयार होगा और ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बिल्कुल नया है। ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। मटर के इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले आप मटर को बॉईल कर लें हल्का सा। मटर को हमें हल्का सा सॉफ्ट करना है तो दो तीन मिनट के लिए इसे आपको बॉईल करना होगा। इससे ज़्यादा आप बॉईल नहीं करें क्योंकि बस हमें मटर को हल्का सा ही सॉफ्ट करना है। मटर सॉफ्ट होने के बाद आप इन्हें निकाल दें। ये देखिए हमने इनको मटर को छलनी में निकाल दिया है। सारे मटर को निकाल के थोड़ा सा ठंडा हो जाने दें। और जैसे ही हल्के से ये ठंडे हो जाएँगे, इसके बाद हम सीधा इसे डाल देते हैं एक ग्राइंडिंग जार में। और इसे हमें दरदरा पीसना होगा। यानी आपको इसे कोर्स पीसना है, पूरी तरह से बारीक नहीं पीसना है। और दरदरा सा हमारा ये पेस्ट तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं मटर कितने अच्छे से पिस चुके हैं, थोड़े बहुत इसमें चंक्स हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे कटी हुई प्याज डाल देनी है। एक छोटे साइज़ की कटी हुई प्याज डाल दे फ्लेवर के लिए और हरी मिर्ची डाल देते हैं और धनिया डाल देते हैं क्योंकि धनिया से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ ही में डाल देते हैं थोड़ा सा जीरा पाउडर। ज़्यादा कोई मसाले नहीं डालने हैं, बस इतने ही मसाले डालेंगे। फिर थोड़ा सा Garam masala भी डाल दिया है और इसके बाद नमक डाल के और हींग डाल देते हैं क्योंकि हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अच्छे से आप इसे मिक्स कर दें। ये मटर की एक तरीके से Stuffing तैयार हो गई है। आप इसे पराठे में भी भरेंगे ना तो ये बहुत अच्छी लगती है खाने में। आप इसकी पूड़ियाँ भी बना सकते हैं, भर के कचौड़ी बना सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। लेकिन ये नाश्ता एकदम अलग होने वाला है। तो अच्छे से हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। इस Stuffing को आप साइड में रखें क्योंकि हमें नेक्स्ट प्रोसेस करना है। अब एक पैन में डाल देते हैं थोड़ा सा घी, आप ऑयल भी ले सकते हैं। फिर आपको जीरा डाल देना है इसमें थोड़ा सा और हींग डाल देते हैं। हींग हर जगह यूज़ हो रही है क्योंकि इसे बहुत अच्छा फ्लेवर आने वाला है नाश्ते का। स्पेशली ये सर्दियों का नाश्ता है तो हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। और मैंने थोड़ा सा Chilli flakes भी डाल दिया है, इससे जो है नाश्ता दिखने में बहुत अच्छा लगेगा। और इन्हें हल्का सा फ्राई कर लिया। इसके बाद आपको पानी डाल देना है भर के एक cup और फिर नमक डाल दें। नमक आप पहले ही डाल दें पानी में और अच्छे से मिक्स कर दें। जब नमक जब तक अच्छे से मिक्स नहीं हो जाए तब तक नमक को मिलाते रहें। जैसे ही सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं उसके बाद आपको सूजी डाल देनी है। एक cup सूजी है, ये बारीक वाली सूजी है, आप देख सकते हैं। सूजी को हमें डाल देना है इसमें। एक cup सूजी है और एक cup ही हमने पानी लिया था। अच्छे से आप इसे मिक्स करें। ये इमीडिएटली ही थिक कंसिस्टेंसी की हो जाएगी और हमें इसे बिल्कुल ड्राई कर लेना है। बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं दिखाई देना चाहिए। आप इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पका लें। एक दो मिनट के लिए मैंने इसे चलाते हुए पका लिया है लो फ्लेम पे। इसके बाद आप इसे dough को ठंडा हो जाने दें। तो इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए।
और इस मिक्सचर को आप फैला दें ताकि ये ठंडा हो जाए। और ठंडा होने के बाद इसे हमें नीड करना होगा, तो इसे आप ठंडा कर लें अच्छे से और इसे हम साइड रख देते हैं। ठंडा होने के बाद आप इसे लगातार नीड कर लें। आपको इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ आप इसे ऐसे ही मसल लें। मसलने की वजह से क्या होगा, इसमें ग्लूटेन डेवलप होगा, जिसकी वजह से ये dough की तरह हो जाएगा, बिल्कुल बिखरेगा नहीं। आप देख सकते हैं इस टाइम पे बिखरा बिखरा हो रहा है। जैसे जैसे आप इसे गूंदेंगे तो बिल्कुल ये dough वाला स्ट्रक्चर ले लेगा और ये बिल्कुल भी बिखरेगा नहीं और आप इसे आसानी से हैंडल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं dough हमारा तैयार हो चुका है, बिल्कुल स्मूथ सा dough तैयार हुआ है। इसके बाद इसके दो हिस्से कर लेते हैं। अब आप नाश्ता तैयार कर लें इसका। इसकी हमें बेसिकली छोटी पूड़ियाँ बनानी है। पहले इसके दो हिस्से कर देते हैं और इसे थोड़ा सा स्मूथ करेंगे। स्मूथ करने के बाद आप इस पर हल्का सा ऑयल लगाएं और इसे आपको रोटी की तरह बेलना होगा, तो थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं इस पर ताकि ये चिकना हो जाए। हमें यहाँ पे ड्राई फ्लोर कुछ इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ ऑयल की वजह से ही हम इसे स्मूथ करेंगे। तो बेलन के ऊपर भी आप ऑयल अप्लाई करें ताकि ये बिल्कुल भी चिपके नहीं। वैसे तो ये बहुत स्मूथ हो चुका है, चिपकने के चांसेस नहीं है, लेकिन ऑयल की वजह से थोड़ा स्मूथ हो जाता है। ये देखिए हमने इसे अच्छे से बेल दिया और ये फ्लैट हो चुका है, बिल्कुल रोटी की तरह। आपको स्मूथ बेलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे कटोरी से शेप देने वाले हैं। आप देख सकते हैं कटोरी की मदद से आप इसे काट सकते हैं। तो जितनी बड़ी आपकी कटोरी होगी उस हिसाब से ये पीसेस कटेंगे। और ये एक्स्ट्रा dough को हम नेक्स्ट बैच में तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पे सूजी की पूड़ियाँ तैयार हो गई हैं, बेसिकली छोटे छोटे साइज़ की हैं ये। और आप देखिए इन्हें हम इजीली उठा पा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि ये टूट जाएंगी या बिखर जाएंगी, ईजिली हम इन्हें उठा सकते हैं। तो इसी तरह से आपको ये छोटी छोटी पूड़ियाँ तैयार कर लेनी है। तो सूजी की पूड़ियाँ हमारी तैयार हो चुकी हैं। अब आपको नेक्स्ट स्टेप करना है। नेक्स्ट स्टेप में आपको इसमें Stuffing भरनी है। तो ये जो मटर वाली Stuffing है आपको सीधा इसके ऊपर डाल देनी है। सेट करने के बाद आप इस पर हल्का हल्का किनारों पे पानी लगा दें, क्योंकि हम इसे दूसरी पूड़ी से कवर करेंगे। तो पानी की मदद से यह ईजिली चिपक जाते हैं आपस में। तो इस तरह से आप इसे कवर कर दें और कवर करने के बाद आपको इसे अच्छे से एकदम इससे सील कर देना है। तो इसे मैंने अच्छे से चिपका दिया है और किनारों को मोड़ देते हैं ताकि ये जो है अच्छे से सील हो सके। तो बस नीचे के पोर्शन को आपको ऊपर कर देना है ताकि ये सील हो जाए। तो इस तरीके से आपको सारा नाश्ता बना लेना है। बहुत ईजीली है और आप देखिए बिल्कुल भी ऐसी कोई मुश्किल नहीं हो रही है, ईजीली ये सील हो गया है। और ये जो पूड़ी हमारी तैयार हुई है एक तरीके से नाश्ता, ये आप ईजीली उठा सकते हैं, कोई परेशानी नहीं होगी। तो आप इसी तरह से सारे नाश्ते बना के तैयार करें, ये दिखने में और भी अच्छा लग रहा है। और ये देखिए पीछे से ऐसा नहीं है Stuffing निकली है। आप देख सकते हैं हमारे इस नाश्ते की बड़ी सुंदर सी शेप आ गई है। तो सेम इसी तरह से हमें सारा ये प्रोसेस कर लेना है। इसके बाद आपको इसको स्टीम करना होगा। ये नाश्ता हेल्दी भी है क्योंकि हम इसे ऑयल में नहीं इस्तेमाल करने वाले हैं, बल्कि स्टीम करने वाले हैं।
स्टीम करने के लिए कढ़ाई के अंदर पानी गर्म कर लें, इसके बाद स्टैंड रख दें और एक जाली वाली कोई भी छलनी या बर्तन रख दें। बस उसमें होल्स होने चाहिए ताकि ये अच्छे से स्टीम हो सके। आप ये प्रोसेस मोमो वाले बर्तन में भी कर सकते हैं, मतलब जो स्टीमर होता है उसमें भी कर सकते हैं। फिर आपको ये नाश्ता रख देना है, एक के ऊपर एक भी रख सकते हैं क्योंकि ये चिपकने वाले नहीं हैं। ढक्कन को आप अच्छे से बंद कर दें और इन्हें आपको 10 मिनट के लिए स्टीम करना है। ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बस 10 मिनट के लिए आप इन्हें स्टीम कर लें। 10 मिनट बाद आप चेक करें, ये देखिए ये अच्छे से स्टीम है और आप इन्हें गर्म में ही निकाल सकते हैं। निकाल देने के बाद आप इन्हें पीसेस में कट कर लें। तो दो पीसेस हम काट देते हैं ताकि खाने में और दिखने में ये दोनों में अच्छे लगेंगे। ये देखिए, तो बस इसी तरह से आपको पीसेस कट कर लेने हैं सारे नाश्ते के। और इनका डिज़ाइन देखिए कितना अच्छा लग रहा है और बिल्कुल सेफ़ सिक्योर है, कोई ऐसा नहीं है Stuffing निकली हो। तो सारा ये नाश्ता हमने पीसेस में काट लिया है। अब आप क्या करें, आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम इसका एक तड़का तैयार कर लेते हैं और भी अच्छा फ्लेवर आएगा। तो थोड़ा सा पैन में ऑयल डाल देते हैं और जीरा डाल देते हैं। जीरा की जगह पे आप सरसों के दाने भी डाल सकते हैं। फिर आपको डाल देना है यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर। ये कलर वाली लाल मिर्च है जिसमें तीखा कम है। इसके बाद आप इसे हल्का सा भून दें और इसके बाद आपको इसको हल्का सा चला भी देना है। गैस को हम बंद कर देते हैं क्योंकि लाल मिर्च जल सकती है। इसके बाद आप इसमें सारा ये जो नाश्ता है वो डाल दें। तो इस तड़के को आप पहले पैन में फैलाएं, उसके बाद ही नाश्ता डालें। इससे क्या होगा, ये जो तड़का है अच्छे से लग पाएगा। तो इस तरीके से हमारा नाश्ता खाने में तो हेल्दी है ही और अच्छा है ही, प्लस दिखने में और टेम्पटिंग हो जाता है। और जब कोई चीज़ टेम्पटिंग लगती है ना तो उसको खाने का अट्रैक्शन भी हो जाता है ज़्यादा। तो आप इस तरह से नाश्ते को तैयार कर सकते हैं तड़के के साथ में। और हरा धनिया डाल देते हैं ऊपर से। और सर्दियों में इससे अच्छा नाश्ता क्या हो सकता है, मतलब इसमें एक इडली वाला टेक्सचर भी है क्योंकि हमने इसे सूजी से तैयार किया है। अंदर इसके Stuffing है जो मटर की है, जो हमें सर्दियों में बहुत अच्छी लगती है। और ये एकदम मतलब कंफर्ट नाश्ता है और बिल्कुल नया है, आपको बहुत पसंद आएगा। ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।